Welcome back to my YouTube channel. आज आपको मैं थर्टी टू थर्टी फोर की साइज़ का cutting and stitching video बताऊंगी ब्लाउज़ का। तो अस्तर को डबल कर देंगे पहले और जो कपड़े का बंद भाग रहेगा वहाँ पे पूरी लंबाई का नाप लेंगे। तो पूरी लंबाई है साढ़े चौदह इंच और एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे, साढ़े पंद्रह इंच लंबाई का नाप लेंगे। अभी देखिए पूरा शोल्डर है चौदह इंच, तो चौदह का आधा सात कर देंगे। तो शोल्डर में सात इंच ले लेंगे। सात इंच पे लाइन खींच दीजिए। अभी देखिए जो आर्मोल की लंबाई है वो भी सात इंच रहेगी। देखिए जो चेस्ट का नाप है तो चेस्ट है थर्टी टू इंच है, तो थर्टी टू का चौथा भाग कर देंगे। आपको नहीं मालूम होगा तो इंच टेप को चार फोल्ड करके आप नाप निकाल सकते हो। तो देखिए आठ इंच आएगा थर्टी फोर का चौथा भाग, तो आठ इंच पे एक मार्क कर देंगे और यहाँ से हल्की सी गोलाई का शेप दे देंगे। अभी देखिए आर्मोल की गोलाई चेक करेंगे तो आर्मोल की गोलाई है चौदह इंच, तो चौदह का आधा सात होगा, तो सात पे एक मार्क कर देंगे। अभी देखिए आधा इंच ऊपर छोड़ देंगे और आधा इंच जितना क्रॉस में लाइन कर देंगे। देखिए शोल्डर आर्मोल की गोलाई की तरफ आधा इंच डाउन करना रहता है। अभी पूरा शोल्डर जो सात था उसका आधा साढ़े तीन पे एक मार्क कर दिया है और दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन ले लिया है। अभी देखिए दस इंच है छाती का भाग, आठ प्लस दो तो कमर लेंगे साढ़े नौ इंच, आधा इंच आप कम ले सकते हो। अभी जो ऊपर का गला है उसको लंबाई में साढ़े तीन इंच लेंगे, साढ़े तीन इंच चौड़ाई में, साढ़े तीन इंच लंबाई में। इस तरह से लाइन बना के हल्की सी गोलाई दे देंगे। अभी देखिए पीछे का भाग कटिंग हो गया है बैक साइड का, ऊपर से दो इंच छोड़ दिया है एक्स्ट्रा और नीचे से साढ़े तीन इंच पे एक मार्क किया है और ढाई इंच पे एक आड़ी लाइन करके ऊपर मिला देंगे जो दो इंच पे मार्क किया है। आपको कोई भी शेप देना हो तो इस तरह से पैटर्न बना सकते हो। अभी देखिए स्लीव की कटिंग करेंगे तो स्लीव को चार फोल्ड कर देंगे कपड़े को और साढ़े नौ इंच स्लीव रेडी है। एक इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लेंगे क्योंकि अस्तर वाला कपड़ा है तो, और पूरी लंबाई से ढाई इंच नीचे एक निशान कर देंगे। उसी ढाई इंच से आप आर्मोल की गोलाई जो सात इंच थी तो सात पे एक मार्क कर देंगे और दो इंच एक्स्ट्रा जो मार्जिन है आप मार्जिन डेढ़ इंच भी ले सकते हो। अभी देखिए हल्का सा गोलाई का शेप दे देंगे और स्लीव की चौड़ाई है नौ इंच तो नौ का आधा साढ़े चार इंच ले लेंगे और प्लस दो करेंगे साढ़े छः इंच स्लीव लेंगे। स्लीव की चौड़ाई साढ़े छः इंच और साइड में उसको मिला देंगे। देखिए स्लीव की कटिंग कर देंगे इस तरह से।
सेंटर में एक कट लगा देंगे और सेंटर में बरोबर बीचों बीच आधा इंच पे एक मार्क कर देंगे और इस तरह से हल्की सी गोलाई दे देंगे ताकि आगे के भाग में दो पार्ट लेके उसमें कटिंग कर देंगे। स्लीव दोनों स्लीव में एक ही साइड में कटिंग करेंगे और एक निशान कर देंगे ताकि जोड़ते समय आसानी रहे आपको। अभी देखिए बैक साइड का भाग है जो बचे हुए कपड़े के ऊपर रख दीजिए। जो गले का भाग है वहाँ पे आधा इंच एक्स्ट्रा रखना है और लंबाई में डेढ़ इंच नीचे एक्स्ट्रा रखना है। इस तरह से कपड़े को सेट करके बैक साइड का भाग रख दीजिए। अभी आर्मोल की जो गोलाई है सेम इसी तरह से गोलाई बनानी है और शोल्डर का नाप लेना है। गले की गोलाई जितनी है उसके आगे आधा इंच एक्स्ट्रा कपड़े को लीजिए। इस तरह से देखिए जितनी कमर हो उस कमर के अकॉर्डिंग साढ़े नौ इंच पे एक लाइन कर देंगे नीचे। अभी देखिए आर्मोल की गोलाई में आधा इंच सेंटर में निशान करके अंदर का शेप दे दीजिए। और जो गले की लंबाई बढ़ानी है तो साढ़े पाँच इंच गले की लंबाई लेंगे, आप चाहे तो छः इंच तक ले सकते हो। इस तरह से वापस गोलाई दे देंगे। अभी जो साइड भाग की लंबाई है वो देखिए छः इंच रेडी है और एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे टक्स के लिए। और हुक पट्टी की लंबाई साढ़े चार इंच रेडी है और एक इंच एक्स्ट्रा ली है साढ़े पाँच इंच। देखिए कमर साढ़े दस इंच क्रॉस लाइन लेंगे और साढ़े चार इंच पे एक मार्क कर देंगे। साढ़े चार तक सीधी लाइन लेनी है और बाकी क्रॉस में ले लेंगे हुक पट्टी तक। फिर देखिए नीचे जो बेल्ट के लिए लाइन है उसको ऊपर तक मिला देंगे तो बेल्ट और आगे का भाग दोनों एक साथ कटिंग होगा। इस तरह से देखिए दोनों भाग कटिंग कर देंगे। बेल्ट से ऊपर क्रॉस लाइन एक इंच ज़्यादा रहेगी टक्स के लिए। इस तरह से देखिए अगर बेल्ट में क्रॉस लाइन ज़्यादा दिखे तो हल्का सा कटिंग कर दीजिए आगे का शेप। अभी देखिए जो साढ़े चार इंच पे मार्क किया था उसमें हल्का सा कट लगा देंगे टक्स का, और जो हुक पट्टी की लंबाई है उसके सेंटर से थोड़ा सा नीचे की तरफ एक निशान करेंगे और यहाँ पे भी एक कट लगा देंगे। और साइड भाग की जो लंबाई रहेगी उसमें भी एक इंच नीचे की तरफ निशान करके कट लगा देंगे। और आर्मोल की गोलाई का शेप हल्का सा तिरछा देख के इस तरह से देखिए जहाँ पे भी निशान आए वहाँ पे हल्की सी कट लगा देंगे।
अभी टक्स की लंबाई है जो ढाई इंच पहले लंबाई लेंगे, ढाई इंच से एक इंच ऊपर एक निशान कर देंगे और उसी निशान से साइड भाग की चौड़ाई में दो इंच गैप रखेंगे और सीधी लाइन कर देंगे। और जो हुक पट्टी की साइड में डेढ़ इंच का गैप छोड़ेंगे और जो आर्मोल की चौड़ाई है वहाँ पे भी दो इंच का निशान करेंगे। इस तरह से निशान करके पीछे की साइड में सेम निशान करना है। निशान करके अभी जो मेन फैब्रिक है वहाँ पे कटिंग करेंगे तो उसमें देखिए पहले स्लीव की कटिंग करेंगे। तो स्लीव को खोलकर इसके ऊपर रखनी है। और देखिए नीचे समोसे पट्टी है तो उसको खोलना नहीं है, वर्क में लेस को खोलना नहीं है। और जब आप कटिंग करेंगे तभी आधा आधा इंच एक्स्ट्रा कपड़े को कटिंग कीजिए। साइड में देखिए कम पड़ेगा तो बाद में जॉइंट करेंगे। एक बार हल्का सा कम है तो कोई प्रॉब्लम नहीं। अभी देखिए बंद भाग में पीछे का भाग रखेंगे, जो बैक साइड का भाग है उसको बंद भाग की तरफ रखेंगे और फ्रंट साइड का भाग है वो जहाँ पे भी सेट होगा वहाँ पे सेट कर देंगे और बेल्ट को भी खुले भाग में जहाँ पे भी सेट होगा वहाँ पे सेट करेंगे। इस तरह से सारे पार्ट कटिंग कर देंगे। अभी देखिए जो फ्रंट साइड का भाग है उसको उल्टा रखेंगे, जो मेन फैब्रिक है उसको उल्टा रखेंगे और उसके ऊपर अस्तर के भाग को रखेंगे और चारों तरफ सिलाई लगाएंगे। अभी जो बेल्ट वाला भाग है उसको सीधा रखेंगे और उसके ऊपर अस्तर रखेंगे ताकि उसको पलटाने में इजी रहे, नीचे के भाग में सिलाई करके उसको पलटा सके। इस तरह से देखिए सारे पार्ट रख दिए हैं। अभी जो बैक साइड का भाग है सीधे भाग के ऊपर अस्तर रखा है और तीनों कोनों में आधा इंच का गैप छोड़ते हुए एक चौक से निशान कर दिया है ताकि आप स्टिच करेंगे तभी फिनिशिंग अच्छे से आ जाएगी। आधा आधा इंच का मार्जिन छोड़ते हुए सिलाई कर देंगे। इस तरह से देखिए सुई को कपड़े के अंदर रख के पीछे का भाग ऊपर करके टर्न देके कपड़े को और आसानी से सिलाई कर सकते हो। अभी जो सेंटर का भाग है मेन फैब्रिक उसको कट कर देंगे अस्तर के अकॉर्डिंग। अभी देखिए जो तीनों कोनों हैं तीनों कोनों में कट लगा देंगे, सिलाई का भाग कटना नहीं चाहिए। इस तरह से कट लगा के अस्तर को पीछे की तरफ करके पलटा देंगे और पिन डाल देंगे। अभी देखिए किनारी पे सिलाई लगाएंगे, एकदम किनारी पे नहीं लगानी है, हल्की सी किनार छोड़ के सिलाई लगानी है। आप देख सकते हो इस तरह से सिलाई लगाए। अभी जो नीचे का भाग है वहाँ पे साइड साइड में सब जगह किनारी पे सिलाई लगा देंगे।
अभी देखिए जो नीचे का भाग है उसमें आधा इंच मेन फैब्रिक एक्स्ट्रा था तो उसको पलटा के दो बार आधा आधा इंच फोल्ड करके एक सिलाई कर देंगे किनारे पे। मेन फैब्रिक का कपड़ा आधा इंच नीचे एक्स्ट्रा था अस्तर से, इसके लिए आधा आधा इंच दो बार फोल्ड करके सिलाई कर दी है। अभी जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको कटिंग कर देंगे अस्तर के अकॉर्डिंग। अभी देखिए जो मेन सेंटर है बीच में, वहाँ से साढ़े चार इंच लंबाई और साढ़े चार इंच चौड़ाई पे दोनों तरफ टक्स का निशान कर देंगे। बैक साइड के सेंटर वाले भाग से लंबाई चौड़ाई में साढ़े चार इंच लेंगे। इस तरह से टक्स लगा के आधा आधा इंच का टक्स लगा देंगे, नीचे की तरफ आधा इंच और ऊपर हल्का सा क्रॉस ले लेंगे। इस तरह से डबल सिलाई कर देंगे। अभी देखिए जो स्लीव में Gota Patti वर्क था तो इसमें मैंने हल्की सी पतली गोटा लेस ले ली है और बैक साइड के भाग को गले में लगा देंगे। इस तरह से लेस को बिल्कुल खींचना नहीं है और नीचे के कपड़े को भी बिल्कुल नहीं खींचना है और सिंगल सिलाई रहेगी। इस तरह से धीरे धीरे सेंटर में सिलाई लगाते हुए तीनों कोनों को बिठा के देखिए इसमें सिंगल सिलाई है तो कोनों में प्लेट्स नहीं आएगी। डायरेक्ट सुई को अंदर डाल के लेस को टर्न दे सकते हो, आराम से ये लेस लग जाएगी। इस तरह से देखिए बहुत अच्छी लगेगी लेस, इसकी फिनिशिंग भी बहुत अच्छे से आती है। अभी देखिए एक लेस बाजू में और लगानी है सेम, तो हल्की सी पाव इंच जितना बीच में छोड़ के एक सिलाई और लगा देंगे ताकि बैक साइड का भाग अच्छे से दिखे। बहुत सुंदर लगेगा इस तरह से लेस लगाने से। अभी देखिए बैक साइड का भाग रेडी हो गया है। स्लीव में मैचिंग था, इसके लिए लेस लगाई ताकि अच्छी दिखे बैक साइड का भाग। अभी देखिए स्लीव को पलटाएंगे कैसे, लेस को नहीं खोलेंगे लेकिन स्लीव को आसानी से पलटा सकते हो। तो मेन स्लीव ऊपर की तरफ रखेंगे, नीचे की तरफ रखेंगे अस्तर की स्लीव और आधा आधा इंच की सिलाई लगा देंगे।
सिलाई एकदम किनार पे लगानी है और अस्तर का भाग ऊपर की तरफ़ आधा इंच रखना है एक्स्ट्रा। स्लीव मैंने उल्टी रखी है। इस तरह से देखिए अस्तर ऊपर की साइड करके दाब सिलाई कर देंगे ताकि जो समोसे हैं वो नीचे की तरफ़ हो जाए और आराम से फिनिशिंग में अच्छे से दिखे। इस तरह से किनार पे सिलाई लगा देंगे। अभी देखिए पीछे की साइड में अस्तर के अकॉर्डिंग चारों तरफ़ स्लीव में सिलाई लगा देंगे। इस तरह से सेम इसी तरह से दूसरी स्लीव भी रेडी कर देंगे और जो अस्तर के अकॉर्डिंग एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको कटिंग कर देंगे। आप देख सकते हो स्लीव बहुत सुंदर रेडी हो गई है। दूसरी स्लीव भी इसी तरह से रेडी कर देंगे। अभी देखिए जो बेल्ट वाला भाग था, बेल्ट को नीचे की तरफ़ आधा आधा इंच की सिलाई लगा देंगे सीधे वाले भाग में और पीछे की तरफ़ रख के किनारे पे सिलाई लगा देंगे। एकदम किनारे पे नहीं लगानी है, हल्का सा छोड़ के लगाए। इस तरह से देखिए सिलाई लगा देंगे और जो खुले भाग हैं तीनों में किनारे पे वापस तीनों तरफ़ सिलाई लगा देंगे। दोनों बेल्ट इसी तरह से तैयार कर देंगे। जो फ्रंट साइड का भाग है उसको देखिए चारों तरफ़ किनार पे सिलाई लगा देंगे। जो मेन फैब्रिक है वो उल्टा रहेगा और अस्तर उसके ऊपर रहेगा और किनारे पे सिलाई लगा देंगे। एक्स्ट्रा कपड़ा है अस्तर के अलावा तो उसको कपड़ा को कटिंग कर देंगे। अभी देखिए जो टक्स हैं, टक्स को कपड़े को फोल्ड करके नीचे से आधा इंच और ऊपर तिरछा सिलाई लगाएँगे इस तरह से। इस तरह से आप सिलाई को डबल कर दीजिए। सबसे पहले नीचे वाला टक्स लगाना ज़रूरी है, उसके बाद में आप साइड भाग का टक्स लगाएँ। जैसे वीडियो में बताए हैं इसी तरह से टक्स को लगाएँ।
देखिए जो आर्मोल की गोलाई है वहाँ पे जो टक्स रहेगा वो एकदम किनारी पे रहेगा, उसको ज़्यादा नहीं लेना है, उसको सिर्फ किनारी पे सिलाई लगानी है। बाकी जो तीनों टक्स थे उसमें आधा आधा इंच की सिलाई लगानी है। इस तरह से चारों टक्स रेडी हो गए हैं, आप देख सकते हो। दूसरा पार्ट भी इसी तरह से रेडी करेंगे। अभी देखिए नीचे बेल्ट लगाएंगे तो बेल्ट का जो ज़्यादा वाला भाग है वो आगे की तरफ रहेगा, हुक पट्टी की तरफ, और आधा आधा इंच की सिलाई लगा देंगे। जो टक्स लिया है वो टक्स वाले भाग को सामने की तरफ रखे, हुक पट्टी की तरफ रख के इस तरह से इसमें भी डबल सिलाई लगा देंगे। आप देख सकते हो दोनों पार्ट रेडी हो गए हैं। आगे के पार्ट की लंबाई आप चेक कर दीजिए, कोई छोटा बड़ा हो तो उसको सेट कर सकते हो। अभी देखिए हुक पट्टी और आई की पट्टी कटिंग करेंगे तो एक पट्टी डेढ़ इंच की कटिंग करनी है चौड़ाई में और दूसरी पट्टी रहेगी जो ढाई इंच की चौड़ाई में कटिंग होगी। इस तरह से दो पट्टियों को कटिंग कर देंगे। अभी देखिए जो फ्रंट साइड का भाग है उसको आप इस तरह से रखें और एक रहेगा सीधे भाग की तरफ, एक रहेगा उल्टे हाथ की तरफ। तो जो सीधे हाथ वाला भाग है वहाँ पे चौड़ी पट्टी लगेगी और उल्टे हाथ वाला भाग है वहाँ पे डेढ़ इंच वाली पट्टी लगेगी। जो डेढ़ इंच वाली पट्टी है वो ऊपर से लगेगी। आप देख सकते हो आधा आधा इंच की सिलाई लगा देंगे सीधे की तरफ। अभी जो नीचे एक्स्ट्रा छोड़ा था उसको फोल्ड करके एक सिलाई लगा देंगे। अगर आपके नीचे पट्टी लगानी, अलग से पट्टी लगानी है तो इसको एक्स्ट्रा रखने की ज़रूरत नहीं है। अभी देखिए किनारे पे एक दाब सिलाई लगा देंगे। इस तरह से दो बार कपड़े को फोल्ड करके दाब सिलाई जो है वो पीछे की तरफ रहनी चाहिए और किनारे पे सिलाई लगा देंगे। इस तरह से हुक पट्टी रेडी हो जाएगी। अभी देखिए जो राइट साइड वाला भाग है उसको उल्टा रखेंगे और चौड़ी पट्टी है उसको भी उल्टा रखेंगे और नीचे आधा इंच एक्स्ट्रा रखेंगे पट्टी को, आधा आधा इंच की सिलाई लगा देंगे।
अभी देखिए नीचे का कपड़ा इसमें भी फोल्ड करके एक सिलाई लगा देंगे। अभी कपड़े को आधा इंच से भी ज़्यादा फोल्ड करेंगे और जो सिलाई लगाई है इसी के ऊपर वापस फोल्ड करके किनारे पे सिलाई लगा देंगे। ये पट्टी देखिए बाहर रहती है, दोनों तरफ उसमें अस्तर की पट्टी दिखेगी। इस तरह से किनारे पे सिलाई लगाएंगे, एक सिलाई और उसमें लगाएंगे, एक दाब का मार्जिन रखते हुए पास में एक और सिलाई लगाएंगे। दोनों सिलाई के बीच में आई बनेगी या फिर बटन लगेंगे। इस तरह से देखिए बैक साइड का भाग सीधा रखेंगे और फ्रंट साइड का भाग उसके ऊपर उल्टा रखेंगे। आप चेक कर लीजिए, गले का भाग आमने सामने रहना चाहिए। फिर शोल्डर की सिलाई कर देंगे, आधा आधा इंच की मार्जिन छोड़ते हुए शोल्डर पे सिलाई लगा देंगे। एक्स्ट्रा कपड़ा रहेगा उसको साइड भाग से कटिंग कर देंगे आर्मोल की गोलाई की तरफ। अभी देखिए गले की पट्टी कटिंग करेंगे तो जो अस्तर का भाग है, अस्तर का कपड़ा जो बचा हुआ है उसको तिरछा रखेंगे और कटिंग कर देंगे। सवा इंच की चौड़ाई पे आप तीन चार पट्टियों को कटिंग कर दे। देखिए पट्टियों को जॉइंट कर देंगे इस तरह से। पट्टी को सीधा रखेंगे, दूसरी पट्टी को उसके ऊपर उल्टा रख के उसको सिलाई लगा देंगे। अभी देखिए जो ब्लाउज़ का भाग है वो सीधा रखेंगे और पट्टी का भाग उल्टा रखेंगे और पट्टी को बिल्कुल खींचेंगे नहीं। इस तरह से सिलाई लगा देंगे। आगे आधा इंच एक्स्ट्रा पट्टी को कटिंग करेंगे। अभी देखिए इसके किनारे पे दाब सिलाई लगाएंगे, सिलाई वाला भाग आगे की तरफ रखते हुए किनारे पे सिलाई लगा देंगे। ये जब सिलाई लगाओगे तो आपको एकदम किनारे पे लगानी है, बिल्कुल छोड़ना नहीं है एक्स्ट्रा कपड़ा। अभी देखिए पट्टी को दो बार आधा आधा इंच मोड़ते हुए वापस किनारे पे सिलाई लगाएंगे। जो दाब सिलाई थी वो आपको उल्टे की तरफ दिखनी चाहिए। इस तरह से कपड़े को फोल्ड करते हुए आप किनारे पे सिलाई लगा दें। इस तरह से देखिए गला पट्टी रेडी करेंगे।
अभी देखिए गला पट्टी रेडी हो गई है, बहुत अच्छे से फिनिशिंग आई है, आप देख सकते हो। इस तरह से पट्टी बनाए। अभी देखिए ब्लाउज को सीधा रखेंगे और जो स्लीव का भाग है उसको उसके ऊपर उल्टा रख के स्टिच करेंगे। तो जो आगे का फ्रंट साइड का भाग है, जो निशान किया हुआ हो आगे की तरफ रहना चाहिए और जो सेंटर में कट लगा है वो सेंटर की सिलाई में रखते हुए कपड़े को सेट कर देंगे। अगर स्लीव का कपड़ा एक्स्ट्रा है तो उसको साइड में एक्स्ट्रा रखेंगे और सिलाई उसके बाद में लगाएंगे। इस तरह से स्लीव को चेक करके लगाए। आप देख सकते हो स्लीव में इस तरह से सिलाई लगाएंगे। स्लीव को बिल्कुल खींचना नहीं है, जब आप सिलाई लगाओगे तभी। इस तरह से दूसरी स्लीव को भी इसी तरह से लगाएं, सेंटर वाले भाग को चेक करते हुए। अभी देखिए जो एक्स्ट्रा स्लीव का कपड़ा था उसको कटिंग कर देंगे। ब्लाउज को सीधा भाग करेंगे और किनार पे सिलाई लगा देंगे। अगर नीचे की तरफ आपका कपड़ा हल्का सा बढ़ जाए तो आप सिलाई में सेट कर दीजिए, आर्मोल की सिलाई में सेट कर सकते हो, थोड़ा सा बचे तो, या फिर टक्स में सेट कर सकते हो। ये देखिए पूरा लेवल में आया है तो मैं उसको सिलाई कर दूंगी किनारे पे। अभी ब्लाउज़ को उल्टा करके आधा इंच का मार्जिन रखते हुए एक और सिलाई लगा देंगे। आप देख सकते हो इस तरह से सिलाई करके बाद में फिटिंग का निशान करेंगे। तो देखिए स्लीव की चौड़ाई है साढ़े चार इंच, तो साढ़े चार इंच पे एक निशान कर देंगे। और आर्मोल की गोलाई है सात इंच, तो सात इंच पे भी निशान कर देंगे। इस तरह से देखिए फिटिंग करने का तरीका भी बहुत इजी है। दूसरे पार्ट को भी उसके ऊपर रखते हुए इसी तरह से निशान कर देंगे। अभी देखिए पूरी कमर चेक करेंगे तो पूरी कमर है ट्वेंटी सिक्स इंच, तो यहाँ पे देख सकते हो ट्वेंटी सिक्स इंच तक रख के एक्स्ट्रा कपड़ा कितना है वो पहले देख लेंगे। अभी देखिए ट्वेंटी सिक्स इंच के बाद में जो भी कपड़ा बचता है उसको दो बार फोल्ड कीजिए, यानी चार भाग करना है। और उसके बाद में इंच टेप से चेक कर दीजिए कितना इंच बचा हुआ है, तो आप देख सकते हो डेढ़ इंच। तो जो मैंने सिलाई लगाई है उसके बाद में डेढ़ इंच पे निशान करना है और तीनों निशानों को मिलाते हुए सिलाई कर देंगे।
देखिए, आपको पूरा अच्छे से वीडियो मैंने कटिंग और स्टिचिंग वीडियो पूरा बताए हैं। आपको मेरे वीडियो पसंद आए तो आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। चैनल पे अगर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन की घंटी को दबा के ऑल पे ज़रूर प्रेस करें। वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। इस तरह से दो तीन सिलाइयाँ लगा देंगे। देखिए, ब्लाउज़ पूरा रेडी हो गया है। इस तरह से आप वीडियो देख के ज़रूर ब्लाउज़ बनाएं, आपका ब्लाउज़ परफेक्ट बनेगा। थर्टी टू, थर्टी फोर की चेस्ट तक ये साइज़ है, तो इस साइज़ को देख के आप ज़रूर बनाएं। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.